बांस यानी Bamboo खाने के फायदे। नमस्कार दोस्तों, हमारे S T health study YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बांस यानी Bamboo की बात करते हैं। हमारे आसपास कई ऐसे पेड़ पौधे हैं जिनका इस्तेमाल प्राचीन समय से हेल्थ से जुड़ी समस्याओं को दूर करने के लिए किया जाता रहा है, जैसे नीम, तुलसी, गिलोय, एलोवेरा, सफ़ेद मूसली, शतावरी, अश्वगंधा आदि का नाम तो आपने सुना ही होगा, लेकिन क्या आपने बांस, Bamboo Shoots और इसके हेल्थ से जुड़े फायदों के बारे में सुना है? शायद नहीं। तो हम आपको बता दें कि आप जो लंबे लंबे बांस देखते हैं, बांस या Bamboo Shoots घास की एक विशेष प्रजाति होती है जो अधिकतर जंगली इलाकों में पाई जाती है। इन बांस के अनगिनत औषधीय गुण हैं। आज भी कई बीमारियों के इलाज के लिए इसकी सख्त बांस का नहीं बल्कि इसकी कोपलों का उपयोग खाने के लिए किया जाता है। बांस के कोपलों में vitamin A, vitamin E, vitamin B six, calcium, copper, magnesium, sodium, phosphorus एवं प्रोटीन की मात्रा पाई जाती है, जो हमारी सेहत के लिए अत्यंत गुणकारी होते हैं। परंतु इसका सही ढंग से इस्तेमाल ना किए जाने पर कुछ दुष्परिणाम भी हो सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बांस यानी Bamboo के फायदों और उसके कुछ नुकसान के बारे में बात करते हैं। नंबर एक, इम्यूनिटी को करता है मजबूत। बांस में भरपूर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है और इसके साथ ही इसमें मौजूद कई सारे विटामिन्स और मिनरल्स का स्टोर हाउस होने की वजह से बांस की कोपलें इम्यूनिटी बढ़ाने में मददगार साबित होती हैं, जो रोग प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत बनाने में मदद करता है। नंबर दो, बांस के उपयोग से हम मधुमेह जैसी बीमारी के लक्षणों को कम कर सकते हैं। इसमें घुलनशील फाइबर पाए जाते हैं जो हमारे शरीर में शुगर के अवशोषण की क्रिया को धीमा कर देते हैं, जिससे मधुमेह का स्तर संतुलित रहता है। यह हमारे रक्त में शुगर की मात्रा में वृद्धि नहीं होने देता, जिससे मधुमेह के रोगियों को बहुत ज़्यादा फायदा मिलता है। नंबर तीन, बांस के इस्तेमाल से हमें दस्त जैसी समस्या में जल्द राहत मिलती है। इसमें glucoside, betaine, cyanogen, chemical compound एवं एंजाइम पाए जाते हैं, जो दस्त की समस्या को ठीक करने में बेहद सहायक होते हैं। इसके अलावा यह हमारे पेट के स्वास्थ्य के लिए भी बेहद गुणकारी माना जाता है। नंबर चार, बांस के इस्तेमाल से हम श्वास संबंधी समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं।
हमारे शरीर में इन्फ्लेमेशन के कारण श्वास संबंधी समस्या उत्पन्न हो सकती है। बांस के कोपलों में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण पाए जाते हैं, जिससे सांस संबंधी समस्याओं से छुटकारा मिलता है। बांस के कोपलों का काढ़ा बनाकर उसमें शहद मिलाकर पीने से हमारी श्वसन प्रणाली बेहतर रहती है। नंबर पाँच, कोलेस्ट्रॉल को करता है कम। बांस या Bamboo Shoots में फाइबर की उच्च मात्रा पाई जाती है और इसमें कैलोरीज की संख्या बेहद कम होती है, इसलिए यह शरीर में मौजूद एल डी एल यानी बैड कोलेस्ट्रॉल के लेवल को कम करने में मदद कर सकता है। इसके अलावा Bamboo Shoots में फाइटोस्टेरॉल्स और फाइटोन्यूट्रिएंट्स भी होते हैं, जिसे अगर उबाल कर खाया जाए तो यह धमनियों में होने वाली रुकावट को और संकुचन को दूर कर देता है। एक बार जब बैड कोलेस्ट्रॉल कम हो जाता है और धमनियां क्लियर हो जाती हैं तो उसके बाद हृदय रोग होने का खतरा भी अपने आप कम हो जाता है। नंबर छः, बांस के पत्तों का काढ़ा बनाकर पीने से एवं बांस के कोपलों की सब्जी बनाकर खाने से अल्सर जैसी बीमारी के लक्षणों को घटाया जा सकता है। इसमें एंटी अल्सर के गुण पाए जाते हैं, जो हमें पेट के अल्सर से बचाने में बेहद मददगार माने जाते हैं। इसके अलावा यह हमें अन्य बीमारियों से बचाए रखने में भी बेहद प्रभावशाली होता है। नंबर सात, बांस की शाखाओं का जूस बनाकर उसका सेवन करने से हम खांसी जैसी समस्या से बच सकते हैं। इसमें पाए जाने वाले प्राकृतिक गुण हमारे गले को राहत पहुंचाते हैं, जिससे हमें खांसी की समस्या में राहत मिलती है। नंबर आठ, बांस के उपयोग से हमें पाइल्स की समस्या को दूर करने में आसानी होती है। इसमें फाइबर की भरपूर मात्रा पाई जाती है, जो बवासीर के लक्षणों को घटाने में बहुत सहायक होता है। यह बवासीर जैसी बीमारी के घरेलू इलाज के लिए काफ़ी हद तक प्रभावशाली माना जाता है। नंबर नौ, मासिक धर्म चक्र या पीरियड्स की समस्या से हर महिला को जूझना पड़ता है। किसी का मासिक धर्म चक्र अनियमित होता है तो किसी को हद से ज़्यादा दर्द होता है। बताया जाता है कि बांस की कोपलें पीरियड्स को रेगुलेट करने में मदद कर सकती हैं। इसके अलावा बांस की कोपलों में मौजूद एनाल्जेसिक प्रभाव से पीरियड्स का दर्द कम हो सकता है और महिलाओं को पीरियड्स के दौरान होने वाले दर्द से छुटकारा मिल सकता है। नंबर दस, बांस के नियमित सेवन से हम यूरिन संबंधी समस्याओं से बचे रह सकते हैं। एक शोध के अनुसार बांस के अर्क में यूरिनरी डिसफंक्शन यानी मूत्र संबंधी समस्याओं को ठीक करने वाला गुण पाया जाता है, जिससे हमें रुक रुक कर पेशाब आना, पेशाब करते समय जलन और पेशाब करते समय दर्द जैसी समस्याओं से छुटकारा पाने में मदद मिल सकती है।
नंबर ग्यारह, दोस्तों एरिसिपेलस एक तरह का स्किन इन्फेक्शन है जिसमें त्वचा की बाहरी परत प्रभावित होती है। इसके कारण चेहरे पर लाल रंग के चकत्ते और सूजन होती है। इस संक्रमण को एंटीबायोटिक की मदद से कम किया जा सकता है। यह गुण बांस की पत्तियों में मौजूद होता है। इसी वजह से माना जाता है कि बांस की पत्तियों के पेस्ट को पीसकर त्वचा पर लगाने से इस इन्फेक्शन के प्रभाव को कुछ हद तक कम किया जा सकता है। नंबर बारह, बाल और नाखून बनते हैं मजबूत। बांस की पत्तियों का सेवन नाखून और बालों के लिए भी फायदेमंद होता है। दरअसल इनमें विटामिन ई और एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में होते हैं, जो शरीर में टिश्यूज को स्वस्थ बनाए रखने में मदद करते हैं। नियमित रूप से बांस की पत्तियों का सेवन करने से बाल और नाखून मजबूत होते हैं, साथ ही बालों के विकास में भी मदद मिलती है। नंबर तेरह, बांस के इस्तेमाल से हमारे शरीर के बाहरी एवं अंदरूनी रूप से ठंडक मिलती है, जिससे हम भीषण गर्मी के दुष्प्रभाव से बच सकते हैं। इसमें पाए जाने वाले स्कूलिंग इफेक्ट्स के कारण हमारी त्वचा सुरक्षित रहती है। इसके अलावा बांस की पत्तियों का लेप बनाकर अपनी त्वचा पर लगाने से हम एरिसिप्लेस नामक त्वचा संबंधी संक्रमण से बच सकते हैं। और लास्ट है नंबर चौदह, बांस की तासीर कैसी होती है? बांस की तासीर ठंडी होती है और यह कफ और पित्त को कम करने में मदद करता है। इसके अलावा बांस की प्रकृति मीठी, तीखी, कड़वी और एसिडिक होती है, जो खून को साफ करने के साथ ही शक्ति बढ़ाने में भी मदद करता है। तो दोस्तों, अब तक आपने बांस खाने के फायदों के बारे में देखा और सुना, लेकिन बांस खाने के नुकसान भी होते हैं। तो चलिए जानते हैं बांस खाने से होने वाले नुकसान के बारे में। गर्भावस्था और स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसका सेवन करने से बचना चाहिए। थायराइड की समस्या वाले लोगों को इसके सेवन से बचना चाहिए। दरअसल यह थायराइड फंक्शन को प्रभावित कर सकता है। पुरुषों की प्रजनन क्षमता पर नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। इसके अधिक सेवन से शरीर में यूरिक एसिड का स्तर बढ़ सकता है, यानी हाइपरसुनीमिया हो सकता है। दोस्तों, आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो और उपयोगी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें, साथ ही वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करें और आगे भी ऐसे ही बेहतरीन वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद। स्वस्थ रहो और मस्त रहो।